सब्सक्राइब कर दो हमारे रिट्यूब चैनल जीपी एडवाइस और दबा दो इस बैल एकन को लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए नमस्का दोस्तो आज से वी का हमारे आपके वीटिटेने जीपी एड़ेस्ट में वह वह स्वागत है तो दोस्तो आप में बहुत सारे क्लास 10 और 12 चैनल का कोशिट था किसर जो मारे बोर्ड एक्जम को कोशिट पर आएगा वो इजी आएगा या हार्ड आएगा तो दोस्तो माज माश्यों को कहाथ देने वाला हूं तो दोस्तों वीडियो पुरी एंड देखना और अगर्व कुमारी अच्छी लागे तो प्लिज वीडिज़ करेंगाना च्राइफ खूने करते tehd recipro रही तो सब्सक्राइब कर यह क्ई पर आने बाला इस साल का वह काफी सिंपोल आने तो उस साल के जो question paper आते है वो काफी simple और easy होते है अब बहुत से student के मन में question आ लोगा कि exam के pattern में change जो है तो question paper easy क्यों आएगा तो दोस्तों आपको सभी को बताना चाहूँगा कि जब भी exam के pattern में change होते है तो CBSC try करते है कि student को exam के new pattern से कोई problem ना होए इसलिए CBSC जब भी exam के pattern में change करते है तो उस year का जो question paper होते हो काफी simple और easy होता है as compared to last year के यह तो होगा पहला region exam easy आने का दूसा region यह है कि CBSC ने passing criteria change कर दिया इस साल का passing criteria का मतलब कि जैसे पहले theory or practical दोनों मिला के पास होना था जो की काफी असान था क्योंकि बहुसर स्ट्रेंट को 20 marks practical में मिल जाते और वो theory में 13 number 12 number लाके easily pass हो जाते थे बट इस साल से आपको theory में अलग pass होना और practical में अलग pass होना है जिस करहने से आपको pass होने में थोरी दिक्कत होगी क्योंकि आपको इस साल pass होने के लिए कम से कम 24-25 marks लाने पड़ेगे अगर आपको pass होना है जबकि last year आपको 13-12 number लाने से pass होने के लिए तो examiner को ये बात पता है इसलिए examiner अपनी जब से आप सभी की help करेगा और कोशिस करेगा कि last year से इस साल को तो board exam question paper वो काफी easy और simple बनाए ये बात दोस्तो मेरे को बहुत साई teachers ने बताई है और उन्होंने ये बात अपने experience बताई है तो मेरे को लगता है कि ये बहुत बड़ा reason है आपको paper easy आने का तो दोस्तों ये तो गदो main reason जिस कारण से board exam paper इस वार easy आ सकता है अब अपने बात करते हैं third reason की third reason ये है कि इस साल board exam paper काफी जल्दी start हो रहे है as compared to last year के तो student को बहुत कम time lap preparation करने के लिए तो ये बात examiner को पता है तो examiner try करेगे इस साल question paper थोड़ा easy और simple बने जिससे हर student उसको solve कर सके और pass हो सके तो guys इस तरीके से बहुत सार रीजन है जो indicate करेगे इस साल का paper काफी easy और simple आ सकता है तो guys इस video मैं आपको जो भी reason बता है वो सारे मेरे को पहले teacher से नहीं बता है तो guys आप टैंसर मतलो board exam को paper काफी simple आने वाला है आप सभी अगर थोड़ा बहुत भी study करते हो तो आप easily उस question paper को solve कर पाऊगे और pass हो पाऊगे तो guys अगर आपको भी लगता है कि इस साल को question paper easy आएगा तो इस video को like करना और मेरे सारे friends सा share करना जिसे उनको बता रख सके कि इस साल को question paper कैसा आएगा और वो उसके according अपनी preparation कर सके तो दोस्तो इस video में इतनी अपनी free में लेगे next video में तब सभी आपने द्याने को life enjoy करो जल गोई नी पढ़ लेंगे पढ़ले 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